Hello friends, Asset Compounders Academy में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज फिर से मैं हाजिर हूं आपके लिए एक स्टॉक लेकर के, एक शेयर। उसमें आपको इन्वेस्ट करना है या नहीं करना, वीडियो खत्म होने के बाद पता चलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसका पीयर दो नेक्स्ट पीयर मैं अगले दो वीडियो में बनाने वाला हूं, तो वो दो वीडियो आपसे मिस ना हो। क्यों मिस ना हो? क्योंकि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करने की इच्छा नहीं रखते, बावजूद इसके अगर फंडामेंटल अच्छा है, अगर फंडामेंटल खराब हुआ तो मैं खुद ही मना कर दूंगा। और आप इंटरेस्टेड हो कि मैं मेटल सेक्टर में इन्वेस्ट करूं, मुझे मल्टी बैगर मिले, तो नेक्स्ट दो वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको सब्सक्राइब करना चाहिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करना चाहिए कि जैसे ही वो वीडियो आए तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जी हाँ, वो दो जो भी स्टॉक्स हैं अपने आप में काफ़ी उम्दा हैं, एक मल्टी बैगर बनने का हिम्मत रखते हैं। उनका फंडामेंटल और टेक्निकल ये कहता है कि हाँ, मैं भी उस लाइन में खड़ा हूं कि मैं एक मल्टी बैगर बन सकता हूं। हो सकता है थोड़ा बहुत बग हो, ये आपको डिसाइड करना है, थोड़ा बहुत डिमेरिट हो, ये भी आपको डिसाइड करना है। पहले इस स्टॉक के बारे में जानते हैं, फिर नेक्स्ट दो वीडियो में हम लोग अगले दो स्टॉक के बारे में जानेंगे जो इनका पीयर है। थोड़ा सा सस्पेंस है, थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि कुछ अच्छा होने वाला होता है, कुछ अच्छा मिलने वाला होता है, तो थोड़ा सा उसके लिए सस्पेंस जरूरी होता है फ्रेंड। आज का जो हमारा स्टॉक है उसका नाम है Tata Metaliks. जी हाँ, बहुत बार आपने नाम सुना है, रिटर्न भी काफ़ी अच्छा दिया, एंड पिछले कुछ दिनों में डाउन आने लगा, इन्वेस्टर घबराने लगे, सजेशन पे सजेशन आने लगा, कॉल पे कॉल आने लगा, क्या सर Tata Metaliks उठेगा, मुझे इसमें पैसा बना रहने देना चाहिए या मुझे इसमें से पैसा विड्रॉ कर लेना चाहिए। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, कब कहां कौन सा खामी निकल जाए आपको भी नहीं पता, और मैं भी अभी एनालिसिस कर रहा हूं, हालांकि मैंने कर लिया है तभी आपके पास आया हूं, तो आपको जरूरी है कि वीडियो लास्ट तक देखना चाहिए, ठीक है। USDINR का हमारा बैच शुरू हो रहा है 18 फेब से। जी हाँ, आपको पता है कि asset compounder academy USDINR में काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको प्रोवाइड करता है। पिछले कई दिनों में बहुत सारे सजेशन आए, बहुत सारे thank you भी आए कि सर आपके द्वारा जो भी सजेस्ट किया गया, जो भी एनालिसिस किया गया टेक्निकली, उससे मैंने अच्छा प्रॉफिट कमाया। जी हाँ, तो मेरा उद्देश्य और asset compounder academy का उद्देश्य भी यही है कि आप खुद से ट्रेड करें, खुद का पैसा है, किसी और के हवाले ना करें, वो भी ट्रेडिंग के लिए।
कहीं से कॉल आए, कहीं से मैसेज आए, मैं आपको ये रिटर्न दे सकता हूँ, वो रिटर्न दे सकता हूँ, मैं आपके एक मंथ में पैसे डबल, फेक। जो जेन्युइन रिटर्न है, अगर आपको कोई ऐसा बोलता है तो आप सबसे पहले उससे इम्प्रेस नहीं होगे। अगर आप जानकार हो और कोई जेन्युइन रिटर्न बोलता है तो आप जरूर इंटरेस्टेड होगे, लेकिन वो जेन्युइन रिटर्न आपको हजम नहीं होगा, क्योंकि आप अभी आए हो, जो पिछले 2 साल से इक्विटी मार्केट में इंटर किए हैं उनको कुछ पता नहीं चलेगा भैया 15-20% का रिटर्न क्या रिटर्न होता है। बोले बस बस ठीक है, आप खुद से ट्रेड करो, खुद से सीखो, जो भी रिटर्न आएगा वो आपका होगा, बिना किसी शेयरिंग के, बिना किसी ब्रोकरेज के। ठीक है, तो शुरू करते हैं हम लोग अपना आज का एनालिसिस। ओके, Tata Metaliks सबसे पहले जानते हैं इसका मार्केट कैप क्या है, तो आइए देखते हैं। Market cap of Tata Metaliks approx 2600 crore का है फ्रेंड। 2600 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, 2587 करोड़ यहाँ दिखा रहा है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं कि क्या ये स्टॉक अंडर वैल्यूड है या ओवर वैल्यूड है। ठीक है, सबसे पहले तो पी पे नजर डालते हैं। 10 का पी, 10 का पी है फ्रेंड। ठीक है, और आप इंडेक्स का हाल देख रहे हो, अभी Nifty का हाल देख रहे हो, क्या हाल उसने किया है पिछले 2 सालों में, क्या रिटर्न दिया है। हिस्ट्री में उठा करके देख लो, Nifty ने ऐसा कभी रिटर्न दिया ही नहीं, सेंसेक्स ने कभी इतना रिटर्न दिया ही नहीं, बैंक Nifty ने कभी इतना रिटर्न नहीं दिया। ठीक है, कोई बंदा इंतजार कर रहा हो, बैठा होता है कि भाई एसबीआई का प्राइस क्या कभी 500 टच कर सकता है, वो भी इस बुल मार्केट में अचीव हुआ है। ठीक है, तो बहुत सारे फंडे हैं जिनको आज हम क्लियर करेंगे। तो सबसे पहला चीज ये कि Tata Metaliks का P 10 है, तो कंसीडर कर सकते हैं कि एक अंडर वैल्यूड है। दूसरा आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि भैया बुक वैल्यू और करेंट प्राइस का कंपेयर तो किया ही नहीं इन्होंने, तो उनको भी कंपेयर करके देख लो, उनसे भी आपको जस्ट डबल है, तो उनसे भी आपको अंडर वैल्यूड पता लग जाए। ठीक है, इसके बाद आते हैं, धीरे धीरे चलते हैं, फिर सारा चीज डिटेल में देखेंगे। इसका टारगेट प्राइस भी देखेंगे कि टारगेट प्राइस कहाँ आ सकता है, और अगर किसी ने शॉर्ट किया है तो वो भी देखेंगे कि भैया नीचे आएगा तो कहाँ तक आ सकता है, सब कुछ जानेंगे। ठीक है, यहाँ पे आरओई पे एक झलक डालते हैं, 21%, 20% अप्रॉक्स मानो कि 20% का आरओई है, return on equity. Happy happy. Now आगे देखते हैं, रोज 25% का, रोज पिछले 10 साल का भी देखेंगे, धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इसके बाद सेल्स ग्रोथ जो है आपके पास, प्रमोटर होल्डिंग पिछले 3 साल में चेंज तो जरूर हुआ है 10% से, लेकिन वो भी देखते हैं कि भाई इसका फंडा क्या है। ओके, पिछले साल का सेल्स ग्रोथ देखें तो भाई साहब 46% का सेल्स ग्रोथ है, तो कंपनी काफी अच्छा मूव कर रहा है। ठीक है, फेस वैल्यू 10 है, तो आपके लिए फिलहाल जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं उनके लिए ये बहुत खुशी का बात होगा, दिल में लड्डू फूटने लगे होंगे जिन्होंने इन्वेस्ट कर रखा है और शेयर प्राइस नीचे आ रहा है। तो हालांकि उन्होंने सोचा होगा 10 साल के लिए है, हालांकि वो अगर पिछले 2 साल में इनमें इन्वेस्ट किया होगा तो अभी प्रॉफिट में होंगे वो। तो फेस वैल्यू देख करके थोड़े से चेहरे पे मुस्कान जरूर आई होगी उनके, ठीक है। पिछले 3 साल में सेल्स ग्रोथ कुछ खासा नहीं है, जस्ट प्लस में है। और 5 साल में इसने, क्योंकि मेटल स्टॉक है, साइक्लिकल सा स्टॉक है, तो 7% का अप्रॉक्स सेल्स ग्रोथ मायने रखता है। ओके, ठीक है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पैरामीटर पे और देखते हैं कि भाई साहब ये स्टॉक डेट फ्री भी है या नहीं है, क्योंकि मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूं किसी चीज से कॉम्प्रोमाइज कर लेना फ्रेंड, डेट से कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, ठीक है। क्यों नहीं करना, आप एक बात बताओ, किसी ने घर लिया, उसका सैलरी मान लो साल का 10 लाख रुपया है, उसने लोन लिया बैंक से 50 लाख, घर ले लिया। उसने सोचा अच्छा भाई चलो अप्रॉक्स मान के चलते हैं कि साल का कितना कटेगा, 40,000 रुपया EMI मेरा मंथली जाएगा, मेरा सैलरी तो 1 लाख है, 60,000 खर्चा वर्चा मिला करके चलो 20,000 रुपये सेविंग हो जाएंगे। चलो भाई ठीक है, बड़े मजे में जॉब चल रहा है, 2 साल चला, 3 साल चला, बहुत बढ़िया, घर भी अपना। मंदी आया कोरोना जैसा, जॉब चला गया, उसके पास कितने का डेट है, चलो 10 लाख उसने चुका भी दिया किसी, 40 लाख का डेट है, उसके पास सेविंग कितना है, मान लो 5 लाख का। अब वो सोच रहा है बेचारा कि ज़्यादा से ज़्यादा कितने दिन चलेगा, मेरा सेविंग इतना ही है, घर का खर्चा चलाना है, महीने का 1 लाख का खर्चा है मेरा, तो कैसे चलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा 4-5 महीना, 4-5 महीने में जॉब नहीं हुआ भाई मेरा तो हालत खस्ता हो जाएगा, EMI bounce होने लगेगा, कैसे मैनेज करेंगे हम। तो ये हो जाता है डेट वाले का हाल, ठीक है। अगर उनके पास कैश इन हैंड अगले 10 साल के लिए है तो भाई 10% 15% तक चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ना कोई सेविंग है ना कुछ है, ऊपर से डेट ले रखा है, तो ये कभी मंजूर मत करना लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में, चाहे वो शॉर्ट टर्म ही इन्वेस्टमेंट क्यों ना हो, चाहे वो ट्रेडिंग ही भले क्यों ना हो, ठीक है। आइए चलते हैं डेट देखते हैं। यहाँ पे हम लोग डेट देखेंगे कि कंपनी में डेट है कितना। तो सबसे पहला चीज आपके खुशी का बात है कि कंपनी डेट फ्री है। स्माइल आया, कंपनी डेट फ्री है। ओके, मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूं कि एक्सपेक्टेड क्या है उसको हटा दो, एक्सपेक्टेड क्या है आप हटा दो।
क्योंकि वो अनसर्टेन सा चीज हो गया, ठीक है, उसको हटा दो। उसके बाद देखते हैं कि आरओई पे मैंने अभी अभी चर्चा किया कि काफी अच्छा 21% 20% का आरओई था और यहाँ पे पिछले 3 साल में रिटर्न ऑन इक्विटी 23.5% का दिया है फ्रेंड। अब बताओ, एक तो कंपनी डेट फ्री, ऊपर से स्मॉल कैप, ओके, उसके बाद ये 24% का आरओई दे रहा है। और सबसे खुशी का बात, Tata Metaliks फ्रेंड एक सब्सिडरी है और ये सब्सिडरी किसका है आपको यहाँ पे साफ साफ दिखाई देगा, टाटा स्टील का है। मतलब इसके पीछे एक बहुत बड़ा बैकअप भी है, ओके, एक बहुत बड़ा बैकअप भी है, ओके। चलो ये तो बात का बात हुआ, चलो मेन कंपनी पे और आगे फोकस करते हैं कि ये कंपनी डेट फ्री है, रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छा है, कंपनी अंडर वैल्यूड है, स्मॉल कैप है, फेस वैल्यू 10 का है, मल्टी बैगर बनने का पूरा का पूरा चांस अभी तक दिखाई दे रहा है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भाई रोस क्या है इसका। उसके बाद आएंगे इक्विटी ग्राफ पे, फिर बताएंगे कि टारगेट प्राइस क्या है, अभी प्राइस एक्चुअली क्या होना चाहिए और नीचे आएगा तो कहां तक नीचे आ सकता है, कहां पे आपने जो अमाउंट सोचा है वो पूरा का पूरा इसमें डाल सकते हो या विड्रॉ कर सकते हो। उसके बाद आएंगे प्रमोटर होल्डिंग पे, हो सकता है आपके दिमाग में कोई चीज खटक जाए तो टेंशन मत लेना, सारा चीज मिला जुला करके देखना कि भाई वो चीज इग्नोर कर सकते हैं या नहीं। नाउ आगे बढ़ते हैं, अब इसके बाद आते हैं रोस पे। इसके बाद हम लोग आते हैं friend ratio, ROCE most important thing. और यहाँ पे पूरा का पूरा 12 साल का रोस आपके पास है, 2010 से 2021 तक 25, 16, और ये 2 साल आपके आंख में खटक सकता है, 2012, 13, ठीक है। तो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में मैंने बोला कि 2 पीयर का चर्चा करूंगा अलग अलग वीडियो में, उनमें भी ये चीज देखेंगे। उसके बाद आप कंपेयर करना कि भैया ये 2 साल tata Metaliks में इग्नोर कर सकते हैं या नहीं, ये 2 साल जो है उससे बेहतर इसका पूरा का पूरा 12 साल का परफॉर्मेंस है या नहीं, उसका जो परफॉर्मेंस है आने वाले जो मैं 2 वीडियो बनाऊंगा उनका परफॉर्मेंस और इनमें ओवरऑल कौन सा बेस्ट है, मे बी Tata Metaliks हो, मे बी सेकंड वन हो या मे बी थर्ड वन हो, तीनों में से कोई ना कोई तो बेस्ट होगा। वो उसके बाद आपको डिसाइड करना है कि अगर सपोज आपको 1 लाख रुपए डिप्लॉय करना है और आपको बाई मान लो कि तीनों के तीनों ये स्टॉक बेस्ट निकले तो कितने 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 तीनों में डिवाइड करना है। आप ये सोच लो कि कौन सा स्टॉक आने वाले समय में अच्छा ग्रो कर सकता है। उसके बाद फिर से भाई साहब ने अपना रेस पकड़ा और ऑन एन एवरेज अप्रॉक्स 30% का रोस इसने मेंटेन रखा।
और उम्मीद भी है आगे चलता रहेगा। ये करता क्या है ये सबसे लास्ट में देखेंगे, उसके बाद आप सोचना इसका फ्यूचर स्कोप क्या है, ठीक है। ये हो गया। अब इसके बाद आते हैं इसके इक्विटी पे और देखते हैं भाई कि इसका टारगेट प्राइस एक्चुअली क्या हो सकता है, ठीक है। मैक्स चार्ट पे क्लिक करते हैं, कितना शानदार सा ग्राफ गया है, ओके। और ये जो 2 साल है, 3 साल बहुत बुरा बीता इसके लिए, कोई बात नहीं। ये वाला जो फॉल है ये कोरोना वाला फॉल है, ठीक है। कोरोना के इस फॉल के बाद इसने एक और छोटी सी गलती की। क्या गलती की? इसने एक शानदार 90 डिग्री बनाया, लेकिन फर्स्ट थिंग क्या है कि इसने जो ये फॉल है वहां तक पहुंचने में बहुत ही पेशेंस दिखाया और लगभग लगभग अगर इस ग्राफ को बड़ा करेंगे तो 45 डिग्री का एंगल इसमें बन रहा है अप्रॉक्स, यहाँ भी 45 डिग्री अप्रॉक्स एंगल बन रहा है, ठीक है। उसके बाद इसने एक गलती कर दी। अब आप इस शेयर ने गलती की या इसको मैनिपुलेटर ने इस तरह किया, नो वन नोज, ठीक है। उसके बाद इसने एक 90 डिग्री का कर्व बनाया। बहुत सारे लोगों ने क्या किया, इसमें पैसे लगाए और प्रॉफिट भी कमाया होगा, ठीक है। लेकिन ये कभी भी 90 डिग्री का कर्व लॉन्ग टाइम तक सस्टेन नहीं करता। ये टेक्निकल एनालिसिस का एक पार्ट है और आपको जानना चाहिए। क्यों जानना चाहिए? क्योंकि जब भी 90 डिग्री का आप ग्राफ देखो उसमें कभी ट्रैप मत होना, कभी ट्रैप मत होना फ्रेंड। बहुत सारे लोग इसका चार्ट देख करके यहां पे कहीं ट्रैप हुए बैठे हैं, तो उनके लिए आज ये वीडियो देखना बहुत जरूरी है, ओके, बहुत जरूरी है। इसका टारगेट प्राइस क्या हो सकता है अभी डिस्कस करेंगे। वीडियो तो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इसके बाद अभी प्रोडक्ट पे आएंगे, प्रोडक्ट पता चलेगा, उसके बाद आएंगे प्रमोटर होल्डिंग पे, प्रमोटर होल्डिंग उसके बाद वापस इस पे आएंगे और प्राइस डिसाइड करेंगे कि भाई कौन से प्राइस पे हमें बाई करना चाहिए और स्टॉक रियली जा कहां तक सकता है। वैसे मैं अभी आपको सब कुछ बताने वाला हूं, ठीक है। अब इसके साथ क्या है फ्रेंड, आप ध्यान से देखो, जो इसने 90 डिग्री का कर्व बनाया, सबको पता है, जो टेक्निकल जानते हैं, पेशेंस बनाए रखे होंगे भैया फॉल आएगा, फॉल आया और पिछले लेवल पे लगभग आया, अब ये 800 पे लगभग लगभग प्राइस चल रहा है। अगर इसका ग्राफ हम माने फ्रेंड, इसका जो फंडामेंटल दिखा हमने, रोस देखा, उसके अकॉर्डिंग इसका प्राइस अभी कहीं कहीं 1600 का आसपास का होना चाहिए। इन वर्स्ट केस जो अभी आपने देखा, ठीक है, अगर इस रिसेंट का दो टॉप भी हम लोग मिलाते हैं फ्रेंड, ये दो टॉप भी मिलाते हैं तो भी ये 1400 का होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसका जो फंडामेंटल है उसको अगर इक्विटी ग्राफ से मैच करेंगे तो ये देखने के लिए हमें मिल रहा है। ओके, तो यहाँ पे दो चीज है। एक पहला चीज कि अगर हम ये दो टॉप मिलाते हैं यहाँ पे तो कहीं ना कहीं इसको 1400 तक आना चाहिए, लेकिन जो फंडामेंटल है इसका रोज पास तक का जो हमने देखा है अभी उसके अनुसार इसको 45 डिग्री बनना चाहिए और कहीं ना कहीं 1600 तक ये अभी इसको कोट करना चाहिए। लेकिन ये एक सिक्लिकल स्टॉक है, कब कहां से बूम कर जाएगा नो वन नोज, और शायद ये वही टाइम है क्योंकि इस दोनों के बीच के मूव को बने हुए लगभग लगभग 2 साल बीत चुके हैं। ठीक है, इसका तो target price, first target price 1400, second target price 1600 का है फ्रेंड। ओके, बात यह है कि इसे हम लोग खरीद कहां तक सकते हैं। मार्केट ऑलरेडी ओवर वैल्यूड है। मान के चलो कि अगर किसी को 100 रुपए इसमें लगाना है, सपोज कर रहा हूं, वैसे तो 100 रुपए लगेगा नहीं क्योंकि ऑलरेडी मान के चलो, चलो आप ही का बात, 1 लाख रुपए लगाना है तो मेरे अकॉर्डिंग 800 पे 50% इसको डिप्लॉय कर देना चाहिए और 600 पे बाकी का 50% डिप्लॉय कर देना चाहिए। जो इसका टारगेट है फ्रेंड, मैं ये नहीं कर रहा 3 साल 4 साल 5 साल में ये पैसा डबल होगा, क्योंकि इस अभी जो अभी हम फंडामेंटल देखा हमने, पी अंडर वैल्यूड है, ये पूरा का पूरा स्टॉक अंडर वैल्यूड है, लेकिन अर्निंग ये नहीं कह रहा कि आज के समय में इसको एक अंडर वैल्यूड स्टॉक होना चाहिए। ओके, तो इसके अकॉर्डिंग जिस तरह से इसका मूव आता है उस पास्ट को देखते हुए अभी हम लोग ये कंसीडर कर रहे हैं कि लगभग लगभग 6 से 8 महीना के पहले पहले ये प्राइस आ जाना चाहिए। ओके, मार्केट अनसर्टेनिटी का खेल है, no one knows, market prediction का खेल है, प्रोबेबिलिटी का खेल है। ओके, रातों रात कब क्या हो जाए नो वन नोज। तो आपको अगर आप हेवी अमाउंट इसमें लगा रहे हो, हालांकि जो भी अपना अमाउंट लगाता है वो अपने आप में हेवी ही होता है, तो उसको प्रोटेक्ट करके भी चलना पड़ेगा आपको, प्लस पेशेंस भी रखना पड़ेगा। ठीक है, आपको पता है करेंसी वगैरह देखा, बाकी सबका देखा, तो जो भी टारगेट प्रेडिक्ट किया जाता है Asset Compounder Academy में वो टाइम से काफी पहले आ जाता है। तो हमारे इक्विटी एनालिसिस में, हमारे टेक्निकल एनालिसिस में ये कहा जाता है फ्रेंड कि हमेशा जब भी कोई चीज आप कंसीडर करो तो एक चीज जरूर ध्यान करो कि वर्स्ट से वर्स्ट उस चीज में क्या हो सकता है, तो वर्स्ट से वर्स्ट वो टारगेट हम लोग आपको बताते हैं, उसका टाइम फ्रेम बताते हैं कि मैक्स टू मैक्स ये होगा। ओके, उसके बाद ये सारी चीजें हैं, तो मे भी 600 से अगर 1400 जाए तो ऑब्वियस सा बात है कि टाइम बढ़ जाएगा। ओके, नाउ अब आते हैं कि प्रोडक्ट क्या बनाता है, उसके बाद प्रमोटर होल्डिंग पे आएंगे, जिसको देखना आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि अभी तक जो भी एनालिसिस हुआ है उसमें काफी डिफरेंट है इसका प्रमोटर होल्डिंग, और उसको जान करके उसको देख करके आपको डिसाइड करना है कि इसमें पैसा कितना और कब इन्वेस्ट करना है, करना भी चाहिए या नहीं, ये कंसिस्टेंट कंपाउंडर हो सकता है या नहीं, हर चीज आपको वहां से मिलेगा। तो सबसे पहले आइए फ्रेंड देखते हैं कि इसका ग्रोथ क्या है, इसके प्रोडक्ट क्या है। ठीक है, यहाँ पे आते हैं भाई साहब, यहाँ पे इन्होंने देखा, हमने देखा कि ये ऑटोमोबाइल कास्टिंग में है। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ये करता क्या है। ठीक है, तो ये बनाता है pig iron. Okay, pig iron बनाता है, मतलब क्या, लेमैन की भाषा में आपको समझाता हूं, सिंपल समझो, क्रूड आयरन। जब कोई स्टील बनता है उसके जस्ट पहले का एक स्टेप वो वहां तक ये काम करता है। ठीक है, बाकी हर सेक्टर में घुसा हुआ है, कहां कहां पिग आयरन और पिग आयरन का यूज होता है। दूसरा जो इसका प्रोडक्ट है वो है D pipe, D iron pipes, मतलब डक्टाइल आयरन पाइप्स बनाता है। अब वो क्या होता है, जो आप देखते हो सीवेज में बड़े बड़े पाइप्स लगे होते हैं पानी को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए, वो डी पाइप्स। ओके, कहाँ कहाँ है, ऑटोमोबाइल में इंजन ब्रेक से लेकर के हर कुछ में इसका काम होता है। Same here agriculture and tractor casting, उसके बाद engineering, power generation, sanitary and decorative, railway and aluminium smelters. मतलब क्या, पूरा का पूरा मेटल सेक्टर जहां जहां यूज होने वाला होता है सबको इन भाई साहब ने कवर कर रखा है, और पिग आयरन बनाने में ये नंबर 1 पे है, लार्जेस्ट है। ठीक है, तो आप समझ लो कि इसका स्कोप आगे कम हो सकता है क्या, इंडिया ग्रो करेगा, इसका डिमांड बढ़ेगा। ओके, अब आते हैं हम प्रमोटर होल्डिंग पे और देखते हैं भाई साहब कि प्रमोटर होल्डिंग का क्या है माजरा। यहाँ पे हमारे सामने है फ्रेंड शेयर होल्डिंग पैटर्न, और शेयर होल्डिंग पैटर्न में है प्रमोटर। प्रमोटर आप देखो 2019 55 55 55 55 और 2020 तक 55। उसके बाद से प्रमोटर ने जंप किया, 5% प्रमोटर और ऐड हो गए। ठीक है, 5% प्रमोटर ऐड हुए। क्यों ऐड हुए? क्योंकि इसमें उनको ग्रोथ दिखने लगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये टाटा स्टील का एक सब्सिडरी है, तो इसके पीछे एक मजबूत हाथ है टाटा स्टील का, ये भी इसके साथ प्लस पॉइंट है। एफआईआई का कोई इसमें मजबूत रोल नहीं है, लेकिन प्रमोटर का इसमें काफी भरोसा है। ओके, तो अभी तक जो भी हमने देखा फ्रेंड, क्या क्या देखा, कंपनी एक स्मॉल कैप है जिसके पास कैपेसिटी है कि वो एक मल्टी बैगर बन सकता है, एक लार्ज कैप स्टॉक बन सकता है।
ओके, क्यों बन सकता है? कंपनी अभी अंडर वैल्यूड है, लेकिन फंडामेंटल ये शो नहीं करता कि अभी के टाइम पे इसको अंडर वैल्यूड होना चाहिए। ठीक है, रोज पिछले 10 साल का देखा -18 -4 भी आया, उसके बाद भी 22 से 25% का ऑन एन एवरेज रोज है। रिटर्न ऑन इक्विटी 23 साल 3 साल का आपने देखा 23.5%, गुड। सेल्स ग्रोथ आपने पिछले साल का देखा 34%, good. Most important thing, promoter का इसमें फेथ है और कंपनी एक डेट फ्री स्टॉक है। अभी तक पूरा का पूरा सिनेरियो मिला लिया, प्रोडक्ट जो इसका ये बनाता है काफी ग्रोथ है इसमें, सब कुछ हमने देखा। तो जो भी कंसीडर किया उससे ये पता चलता है कि कंपनी का शेयर और कंपनी एक कंसिस्टेंट कंपाउंडर साबित हो सकता है और आपके पोर्टफोलियो में एक मल्टी बैगर ऐड हो सकता है फ्रेंड। ओके, हम अपने नेक्स्ट दो वीडियो में दो ऐसे कंपनी का और चर्चा करेंगे। आपको पहले भी बताया है कि ये उनसे बेहतर है या वो दो कंपनी इससे बेहतर है। तो वो दो कंपनी का एनालिसिस जानने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस करना पड़ेगा। तब आप कंपेयर करना कि वो दोनों कंपनी से ये कंपनी बेहतर है, पूरा पैसा इसमें डालना चाहिए, या फिर तीनों अपने अपने जगह पे एक मल्टीबैगर बनने वाले हैं तो तीनों में पैसा डिवाइड करके डालना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। 18 फरवरी से हमारा USDINR का बैच शुरू हो रहा है। 14 तारीख से पहले रजिस्ट्रेशन करने पे 20% का डिस्काउंट है और USDINR का कॉल हमारा कितना हद तक सही होता है यह आपको पता है। अभी तक तो लगभग लगभग हमारे 90 से 95% कॉल सारे सही रहे हैं। रेस्ट आपको डिसाइड करना है। हमारे चैनल पे जाओ, लाइव सेक्शन पे जाओ, यूट्यूब के वीडियो देखो, आपको USDINR के बारे में पता चल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड। अगला दो वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको जानने के लिए, उसको देखने के लिए क्या करना है, subscribe and bell icon press करना है। तो thank you so much for listening me, thanks.